अकेले एक उर्जा का पुंज है और इसलिए मैं महाराश्टिक इस पावन धरा को गोटी-कोटी नमन करता हूँ इस धरा ने भारत के समिधान के निर्माता बाबा साहब डॉक्टर भीमराम बैटकर को सामाजिक न्याय के प्रोधा महात्मा फुले को महिला ससक्ती करण की साक्साद प्रतिमूर्ती सावित्री भाई फुले को जन्म दे करके भारत को एक नए भारत की दिसामे अक्रिसर करने का मार्ग दर्सन दिया है और हिंदो धर्मरक्सक श्वराज के अभिहान के नित्रत्व करता चत्रपती संबाजी महराज की इस पावंधरा को और जिस पावंधरा ने स्वतंत्र भारत में भारत की स्वतंत्रता के लिए दो दो आजन्म कारावास की सजास सही ऐसे बीर सावर कर किस पावंधरा को नमन करता हो स्वतंत्र भारत में हिंदुत्व की धोजापताका को सदेव जीवन्त रखने वाले सरदेव बाला सहब ठाकरे को ही मैं नमन करता हूँ बैन और भाईयों मैं जब यहाँ पे आता हो यहाँ के बारे में सुनता हो मुझे बहुत आस्तर यह होता है कि छत्रपती सिवाजी महराज की पावंधरा में जब इस देश में मुगलों का अतंग था उनका प्रचुस्व था उस काल खंड में चत्रपती सिवाजी महराज ने हिंदवी सुराज की अस्थापना की थी उस काल खंड में जब औरंग जेब हिंदों पर जजिया कर लगा रहा था और जो कर नहीं दे सकता था उसका जवरन मतांतरन करा रहा था उस काल खंड में औरंग जेब के दंब को चकना चूर करके चत्रपती सिवाजी महराज ने हिंदवी सुराज का जणडा बुलंद करने का काम किया था और हिंदुस्तान के माथे को गर्ब के साथ उपर उठाने का कारे किया था लेकिन मुझे अस्थर होता है मैं अस्थर होता है मुझे इस बात को ले करके मैंने सुना कि कॉंग्रेस के प्रदेश के अध्यक्स यहां आये थे और अपने संसकारों के अनुरूप कह रहे थे कि राम कॉंग्रेस की सरकार आएगी तो राम मंदिर को धुलवाएगी अरे यूपी के जनता तुम्हें उस लायकी नहीं छोड़ेगी कि अयोध्या पहुंच भी पाओगे अयोध्या मैं राम मंदिर का निर्मान भारत की 140 करोड़ लोगों की भावना का प्रतीक है भारत के अंदर जब हमारा महाराष्ट देश के अंदर के सभी लोग मिल करके मोदी जी के नित्रत्व में अपने वोड की कीमत को समझे हैं और मोदी जी का ससी नित्रत्वा उन लोगों ने स्विकार करके मोधी जी को भारत का प्रधान मंतरी बनाया तब कॉंग्रेस के कलंग को समाप्त करते वे मोधी जी ने अयोध्या में राम मंदिर के निर्मान का मार्ग प्रसस्त किया है और आज तो अयोध्या में रामला बिराजमान हो गये हैं मैं तो युद्या से ही आया हूँ कली मैं युद्या था मुझे जब भी मौका मिलता है मैं युद्या जाता हूँ वैन और भाईयों ये भारत वासियों के लिए इससे बड़ी गौरव की बात क्या हो सकते हैं गी 500 वर्सों कंतजार आज भारत के अंदर समाप्त हुआ युद्या में राम लला फिर से अपनी जनम भूम्य में बिराजमान हो गए राम मंदिर का भब्बे निर्माड हो गया है जो लोग पहले कहते थे एक कांग्रेस के लोगी कहते थे न कियो तिहां में अगर हिंदों के पक्स में फैसला होका तो दंगा हो जाएगा यही कहते थे धमकाते थे खोन की नदियां बेह जाएंगी भारत पे हमला हो जाएगा इन लोगों को पताई नहीं कि नया भारत है यह नया भारत है बोलता नहीं है करके दिखाता है छेड़ता नहीं है लेकर अगर कोई छेड़ता है तो छोड़ता भी नहीं है हमारा संकल्प था कि राम लला हम आएंगे मंदिर वहीं महारास्त से हजारों की संख्या में कारसेवक आये थे अयोध्या में राम मंदिर निर्माण के लिए और मैं तो देख रहा था अपने राज्य सभा के हमारे मानिय सांसत सी अजीद जी यह तो च्छा दिसंबर 1902 को भी वही थे अयुध्या में ही थे आज उनसे मुलाकात हो रही है मैंने उनको बोला मैंने का कुछ सकल जान पैचान लगती है आपकी तब उन्होंने कहा मैं भी च्छा दिसंबर को अयुध्या में ही था बैन और भाईयों यह जो लोग कह रहे हैं न कि कॉंग्रेस की सरकार आएगी तो राम मंदिर को दुलवाएंगे राम लला इनको इस लायक ही नहीं छोड़ेंगे कि इनकी सरकार आए वो नौबती नहीं आने वाली है चार चर्णों के चुनाव संपन हो गए पांचवे चर्ण में आपको मद्दान करना है बैन और भाईयों और मैं भी कह सकता हूँ पुरी देश के अंदर जो नारा गूजरा है एक ही स्वर है एक ही स्वर है और हर और से एक ही नारा गूजरा है और वा है कि फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार और अब की बार अब की बार तो जब ये नारा भाजाप्त के लोग nda के लोग लगाते हैं तो बिपक्स को लगता है कि उनके पैरों के नीचे की जमीन चली गई वे पूछते हैं कैसे होगा तो जनता से पूछते हैं तो जनता जनारदन उन्हें क्या जवाब देती है जनता जनारदन भी जवाब देती है कि जो राम को लाएं हैं जो राम को लाएं हैं और मोदी जी राम को लाएं हैं तो मोदी जी फिर से आएंगे कोई संदे नहीं कोई संदे नहीं होना चे बैन और भाईयों मैं तो आज आप से कहने के लिए आया हूँ चुनाओ के बहाने चंद सेकर वावन कोले जी मुझे यहां लेके आ गए वेसे गालना में हमारा आस्रम है हमारे मेरे गुरु भाई योगी बिलासमाद जी वहां बिराजमान होते हैं और मैंने कई बार प्रियास किया लेकिन बहन और भाईयों इसी महाने मैंने का चलो मैं चलता हो इस बार मैं जाओंगा तो माले गाओके एपने भाईयों को दुलिया के एपने बंद solchen को सब को मैं बेन और भाईयों को मैं आज अयोध्या में प्रवु राम लला के दर्सन करने के लिए आमंत्रण जरूर दूँगा बेन और भाईयों भारती जनता पार्टी आज भारत को आत्म निर्भर और विक्सित भारत बनाने के संकल्प के साथ इस चुनाव में उत्री है चुनाव हमारे लिए के उस सब्ता प्राप्त का साधन नहीं है चुनाव हमारे लिए एक गरीब के चेहरे पर खुसाली लाने का एक बंचित को उसका अधिकार दिलाने का एक नौजमान के हाथ को रोजगार उपलब्द करवाने का एक अन्नदाता किसान को उसका हग उपलब्द कराने का एक बेटी और एक बहन को आर्थिक स्वावलंबन के मार्ग पर अग्रसर करने का और भारत की विरासत को सम्मान दिलाते हुए विकास के पत पर भारत को दुनिया के अंदर अग्रणी राष्ट के रुप में स्थापित करने का है यह चुनाओं क्यों सत्ता प्राप्त करेंगे जैसे की कॉंग्रेस के लोग और इंडी गड़वंदन कर रहा है कि जीतेंगे तो मिलके लूटेंगे इनके लिए चुनाओं क्या है लूटने का एक माध्यम है हमारे लिए चुनाओं जनता जनारदन की खुसाली के लिए और भारत को दुनिया की सबसे बड़ी ताकत की रुप में स्थापित करने का एक संकल्प है और उस संकल्प के साथ हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और यह संकल्प नहीं होता तो क्या पिछले दस वर्स में भारत इतनी प्रगति करता है आपने देखा होगा नए भारत को मोदी जी के नित्रुतों में पिछले दस वर्स में भारत ने जो प्रगति की है अभूत्पूर भ भाईयों दुनिया के अंदर सम्मान बढ़ा है 2014 के पहले क्या स्थिती थी 2014 के पहले दुनिया के अंदर भारत के प्रति सम्मान का भाव समाप्त हो रहा था लगातार सम्मान घड़ता जा रहा था सीमाएं असुरक्षी थी गुसपैट होती थी आतंगी बिस्पोट होते थे और जब भी मैं तब भी सांसत था और मेंबरों पारलमेंट के नाते जा हम पारलमेंट में समुद्धे को उठाते थे तो कॉंग्रेस की सरकार कहती थी कि आतंगबादी सीमा पार के हैं हम क्या पैन और वाईयों पिकास के कारे ठप पड़े थे फ्रस्ताचार चरम पे था गरीब भूग से मरता था किसान आत्म हत्या करता था नौजवान प्लाइन करता था बेटी और ब्यापारी सुरक्षित नहीं थी और हर हिंदु पर्व और त्यवार के पहले दंगे हो जाते थे यही होता था ना लेकिन बैन और भाईयों चौदा के बाद कैसे परिवर्तन हुआ है आज दुनिया के अंदर सम्मान बढ़ा है सीमाएं सुरक्षित हुई है सीमाएं सुरक्षित होने के साथ साथ आतंगबाद और नकसल बाद पर नकेल कसी गई है अब तो जोर से कहीं पर पटाका फड़ जाए ना तो सबसे पहले पाकिस्तान सफाई देता है कहता मेरा हाथ नहीं है मैं अब अब ये सीम पार कातंगबाद समाब पाकिस्तान के समर्थन में बात करते हैं ना इनको पाकिस्तानी भेज देना चाहिए जाएं वाँ भी कमालिया देख रहे हो वाँ पे भारत 80 करोड लोगों को पिछले 4 वर्स से फ्री में रासन दे रहा है और मोदी जी ने का अगले 5 वर्स तक देंगे और पाकिस्तान में लोग भूकों मर रहे हैं पाक अधिकरत कस्मीर में किस परकार का नजा रहा है अराजकता है लोग एक किलो गेहूं के लिए लड़ रहे हैं आटा के लिए लड़ रहे हैं आपस में मारपीट कर रहे हैं आगजनी हो रही है तोड़ फोड़ हो रही है और मै तो कहूंगा इन पाकिस्तान परुस्तों से जाए पाकिस्तान में भीग मांगे पाकिस्तान में कंगाल बन करके वहां पर इनके दिमाग ठिकाने न लग जाए तो अपने आप ठीक हो जाएंगे बैन और भाईयों खाएंगे भारत के अंदर और जो गाएंगे पाकिस्तान का उनके लिए हिंदुस्तान में कोई ठिकाना नहीं होना चाहिए कोई ठिकाना नहीं होना चाहिए जो लोग कहते मोदी जी ने क्या किया है बहनअर भईयों उनको सबसे पहला जवाब दीजे कि जितनी पाकिस्तान की आवादी है उससे ज़्यादा लोगों को मोदी जी ने दस वर्स में गरीबी रेखा से उभार करके खुसा जीवन जीने के लिए एक मार्ग प्रसस्त किया है उनको बताईए पाकिस्तान की आवादी 23 करोड और मोदी जी ने 25 करोड लोगों को गरीबी से उभारा है ये है नया भारत पैन और भाईयों आयुस्मान भारत 60 करोड लोगों को 5 लाग रुपे की सुविदा और मोदी जी ने कहा है कि 70 वर्स से उपर के हर एक बिर्द नागरिक को बिर्द जन को 5 लाख रुपे प्रति वर्स आयुस्मान भारत की सुविदा उपलब्द करवाएंगे स्वास्ते की सुविदा उपलब्द करवाएंगे फिरी में उपलब्द करवाएंगे बेन और वाईयों पचास करोड गरीबों के जंधन एकाउंट खुले हैं 12 करोड अनदाता किसानों के ले किसान सम्मान निदी 12 करोड गरीबों के घर में सोचाले बने हैं LPG का सिलेंडर जो कांग्रेस के समय में मिलता नहीं था पैसा दे के भी नहीं मिलता था मोदी जीने 10 करोड घरों को फिरी में उपलब्द करवाने का काम किया है और 4 करोड चार करोड गरीबों के मकान बन गए हैं और बाकी जितने बचे हैं अगले 5 वर्स में मोदी जीने का उन सब के लिए भी एक एक प्रधानमंत्री आवास उपलब्ध करवाने का काम करेंगे पैन और वाईयों एक तरफ गरीब कल्यान कि यह उसनाए और दूसरी वह इंफ्रास्ट्रक्चर अरे महाराष्ट का दो सभाग्य है मोदी जी के नित्रत्तों में आधनिये नितिन गड़ वर डसाइड वे पॉर लेन्गेност्षी एंट लेन्टली डी के एक्स्प्रेस्ट थे बन रही है यह कर ben द्रें ईयरपोर्लास हिएी म एमस्ची प्रेल एट्टी न आइटी वड़कलास इन्वेश्टी हर घर नलती योजना है और हर घर में grassa होगा नल में जल जलोगा जल भी आरोका होगा यह भी मोदी जी के नित्रत्व में आथपुरे देश के अंदर लागू हो रहा है और वैन और वाईयों यह तो मैं आपको धन्यबाद देने के लिए आया हूं आपने आपर डॉक्टर सुवाज जी भामरे को अपना मेंबर अपालेमेंट बनाया था और बना रहे हैं एक पड़ा लिखा इंसान कैंसर सरजन उच्छ शिक्षित कैंसर सरजन वह तो इन सब के बारे में जानता है संसत में मंत्रालेओं में इन मुद्दों को ठाता है उन्हें योजनाओं को यहां पे ले करके आने का काम करता है एक तरफ यह भारत और दूसरी तरफ कॉंग्रेस के नित्रत्तों में इंडी यह जो कॉंग्रेस है ना हमें एक गफलत छोड़ देनी चाहिए कि यह कॉंग्रेस महात्मा गांदी वाली कॉंग्रेस नहीं यह कॉंग्रेस वह कॉंग्रेस नहीं जिसको सरदार पटेल ने लोग मानने तिलक जी ने जिस कॉंग्रेस को नित्रत्त दिया था यह कॉंग्रेस सोनिया कॉंग्रेस है सोंगलिया कॉंग्रेस राहूल कॉंग्रेस है यह कॉंग्रेस यह कॉंग्रेस अब इसका जो परिवर्थित रूप है यह परिवर्थित रूप इसका क्या है यह परिवर्थित रूप है यह अपने आप तो कुछ कर नहीं सकती इसने किया भी नहीं है यह करना भी नहीं चाहती है लेकिन यह इसका जो घोषना पत्र है उलेक्सन मेनफेष्टों ज्मव जारी किया है अगर इनकी मेनफेष्टों को अगर आद देखेंगे तो भैन और भाइयों आपको लगेगा कि यह मुस्लिम लीक का मेन strive to है कॉंग्रिस का नहीं लगेगा दूसरा कि इस पे इसने जो घोचणाएं की है यह कहती है दो तीन चीज़ें थी खतरनाक है पहला यहाँ अनुसूची जाती जन जाती और पिछडी जाती को मिलने वाले आरक्षण पर सेंद लगाना चाहती है और इसके लिए यहाँ आपके आरक्षण के अधिकार को मुसल्मानों को देना चाहती है क्या अनुसूची जाती और पिछडी जाती के हिंदों को मिलने वाला आरक्षण आप कॉंग्रेस को देना चाहेंगे क्या धर्म के आधार पर आरक्षण का विरोध बाबा साफ भीमराउं बेट करने भी किया था यह लोग बाबा साफ भीमराउं बेट कर अकाप मान करना चाहते हैं दूसरा कॉंग्रेस ने जब यूपिय की गॉवर्मेंट थी तब जस्टिस रंगनात के अध्यक्स्ता में कमेटी गठित की थी और उस कमेटी ने एक रिपोर्ट दी उस रिपोर्ट में कहा गया कि पिछडी चाती को मिलने वाला आरक्षण में से छे फीजदी आरक्षण को देना चाहिए बीजेपी और एंडिये ने विरोद किया था बैन और भायों कॉंग्रेस की मंसाव उस समय हम लोगों ने पूरी नहीं होने दी थी मैं संसद में था हम विरोद करते थी कई दिनों तक विरोद चला और बैन और भायों यहीं नहीं जब वहाँ उसको यह विवस्ता करने का प्रियास किया कि मुसल्मानों की कुछ जाती को अनुसुची जाती में सामिल करके उनको अनुसुची जाती का आरक्षन दे दिया जाए हमने तब भी विरोद किया था हमने का बाबा साब भिम्राम बेटकर की भावना के विरोद है यह आरक्षन यह का मैंने फेश्टो फिर से मुस्लिम आरक्षन की वकालत करता है हमें इसका विरोध करना चाहिए यह भारत के विवाजन की अधार सिला है दोसरा बेन और भाईयों कांग्रेस के सहजादे क्या कह रहे हैं कहते हैं कहते हैं वे कहते हैं मैं एक जटके में गरीबी मिटा दूंग उनसे पूछा गया कि गरीबी कैसे मिटाएंगे कैसे अटाएंगे गरीबी उसने का वैजित इमर्जन्सी से यादि इमर्जन्सी और कॉंग्रेस यह दोनों एक दूसरे की पूरक हैं इमर्जन्सी का मतलब वहाँ आपकी संपत्ति का सर्वे करवाएंगे संपत्ति का सर्वे करा करके फिर उस पे एक वरासर टैक्स लगाएंगे आपके बाब दादों की जो संपत्ति होगी आपके ग्रेंट फादर ने आपके फादर ने आपकी मदर ने जो संपत्ति अरजित की है और संपत्ति स्वाभाई कि के लोग और उनके सयोगी जवर्दस्ती ले करकर के फिर मुसलमानों को बांटने का प्रियास करेंगे क्या आप इसको शुईकार करेंगे क्या क्या उसको करेस अधिया और बैन और भायों एसलिए मैं कहता हूँ एक कॉंग्रेड का वरात्स यह औरंग जेब का जजिया कर है औरंग जेब की आत्मा घुस गई है कॉंग्रेस में और इसलिए बैनौर भाईयों क्या औरंग जेब को ये देश प्रदास्त करेगा क्या महारास्त प्रदास्त करेगा क्या क्या आप इसको स्वीकार करेंगे क्या और इसलिए मैं आपसे कहने के लिए आया। कॉंग्रेस को स्वीकार नहीं करना है। कॉंग्रेस को एक सिरे से खारिज करना है। एक कॉंग्रेस और इसके सयोगी सारे लोग एक जैसे जैसे कॉंग्रेस इसे सयोगी। वे सवी के सवी लोग इसी प्रकार के कारिया में लिपता है आज तो मैंने सुना आज तो मैंने इस बात को देखा मैं एक समाचार पत्र पढ़ रहा था और समाचार पत्र में में देख रहा था कि किस तरीके से इनके द्वारा चुनाव परचार किया जा रहा है और चुनाव परचार में किस परकार की बातों का यहां पर खुला सक्या जा रहा है यह मैं मुंबई का ही देख रहा था और मुंबई में में देख रहा था कि मुंबई में एक प्रत्यासी है यानि मुंबई बलास्ट का 1993 का जो दोसी है उसका एक अभ्यूक्त दोसी जो दोसी है इकबाल मूसा वहाँ इंडी गडवंदन के प्रत्यासी के लिए वोट मांगते वे दिखाई दिया है अब आप मुझे बताओ क्या आप मुंबई ब्लास्ट के अपराधियों को स्विकार करेंगे क्या जिन लोगोंने हजारों लोगों को मारा हो जिन लोगोंने हजारों करोड की संपत्री को नुकसान पहुचाया हो वे खुले आम वोट मांगे क्या इसको हम स्विकार करेंगे बेन और वाईयों मैं आज आप से कहने के लिए आया हूं मैं आप से आज कहने के लिए आया हूं एक बात कहने के लिए आया हूं भारती जनता पार्टी और सयोगी दलही एंडिये ही भारत को सुरक्सा दे सकती है सुरक्सा दे सकती है और किस रूप में दे सकती है इसका मॉडल मैं आपको बताता हूँ उत्तर प्रदेश में मैं पिसले साथ वर्स से चिप निश्टर हूँ साथ वर्स में उत्तर प्रदेश में तो साड़ी 6 क्रोड मुस्लिम आबादी है आपने कभी वहां दंगा सुना है क्या साथ वर्स में कोई दंगा नहीं हुआ कोई दंगा नहीं कोई कर्फ्यू नहीं दंगा भी नहीं कर्फ्यू भी नहीं और साथ साथ जितने भी बड़े-ब बड़े माईक लगे वे तनों पर वे सब उतार करके रख दिये गए है अगर सड़क पे कोई नमाज नहीं होती है कोई सड़क पे नमाज नहीं होती है है और मैं आपसे कहने के लिए आया हूं आपसे ही कहने के लिए आया हूँ मैं बैन और भाईयों अगर हमने अयोध्या में रामलला को बिराजमान किया है तो जितने दंगाई थे जितने बड़े-बड़े माफिया कॉंग्रेस ने और समाजवादी पार्टी ने वहाँ पाले वे थे इन सब की हमने राम नाम सत्य है की यात्रा भी निकाल दी है इस सब निकल गए सब गायब हो गए कुछ लोग तो बोलते थे कि साब पस हमें जेल डाल दीजे हमने का जेल नहीं तुमारी जेगत जहन्नुम है जहन्नुम और इसलिए बेहन और भाईयों मैं आप सभी से ही कहने क आए यह हूँ कांग्रेस की घोषना पत्र में एक और बात लिखी गई है और लिखी गई है कि अगर कांग्रेस नित्रत्वा की सरकार बनेगी तो कांग्रेस अल्प संख्योगों को उनकी रूची के उनसार खान पान की स्वतंतरता देगी बैन और भाईयों में पूछना चाहता हूं ऐसा कौन सा खान पान है जो बहुत संख्यक और अल्प संख्यक जिसमें मत्भिन्नता रखते हैं वा केवल गो मांस है हिंदु जो भी होगा हो कहेगा इस आगंभी नएं गय हमारी माता है जनम जनम का नाता है हमारे पास तो धारन है सकरपते सिवा जी महराज का जब गव हत्यार को नुँने देखा कि यह कसाई गव माता पर ब्रबरता ब्रबरत्याचार कर रहा है तो उसका काम तमाम करवा दिया था उनोंने और यही मैं कहने के लिए आया हूँ पैन और भाईयों यह कहती है कि आएंगे तो गौह हत्या करने की छूड़ देंगे क्या आप यहां माले गाओं में और धुलिया में क्या यह कांग्रेसी लोगों को क्या यहां पर गौह कसी करने की गौह हत् हुआ है आपको उस पूर्ण को गौहत्या करवा कि पाप में नहीं बदलना है राम मंदिर बना है मोदी जी का यससी ने तृत्वा है लेकिन स्रे आपको जाता है क्योंकि आपके वोर से ही मोदी जी प्रधान मंतरी बने है कि पूर्णे तो आपको भी प्राप्त हुआ है और इसी लिए आपसे मैं कहने के लिए आया हूं यूपी मैं तो हमने सभी स्लटर होसे जी बंद करवा दिये न रहेगा मास न बजेगी मासुरी बंद करो इसको कि बैनौर भाईयों मैं अच इसीले आपसे कहने खिले है हूँ इसीले मैं आज आपके पास साया हूँ हमें कोई संदे नहीं होना चाहिए कोई कोई संदे नहीं होना चाहिए एक ही लक्से होना चाहिए एक ही बाह होना चाहिए एक कांग्रेस और इंडी गड़वंदन इनका कोई लक्से नहीं इनका कोई उद्देश से नहीं इनकी कोई नीदी नहीं इनके पास कोई नेता भी नहीं यह जितने दल है उतना ही दल दल में भी है इनके पास देश के लिए किसी प्रकार का कोई इनके पास विजन नहीं है और इसलिए इनका मिसन भी नहीं है यहां तो केवल और केवल देश के विभाजन के आधार सिला रखना चाते हैं देश की कीमत पर सत्ता चाते हैं हम देश सरोपरी मानते हैं भारत सरोपरी मानते राज टिकले सब कुछ समर्पण सब कुछ समर्पण अगर हमारी सत्ता कभी देश के मार्ग में भारत के नौनिर्माण में भारत के विक्सित भारत की संकल पाना में बाधित बनेगे हम सत्ता को ठोकराएंगे पहले भारत के विक्सित भारत के निर्माण के मार्ग पर आगे व और इसलिए गुम्रा कर रहे हैं जूट बोल रहे हैं क्योवल इनके पास अब एक ही एक ही अस्त्र बचा है और वह बचा है केवल अफवा फैलाने का गुम्रहा करने का मन गडंतारोप लगाने का क्योवल यही एक मात्रिन के पास बचा हुआ है और इसलिए गुम्रा नहीं हो इसलिए बनाना है, जिस से च्चत्रपति सिवाजी महराज की हिंद्वी सुराज के सपने को हम सतंतर भारत में साकार कर सके हैं इसलिए बनाना है जिससे सर्देव बाला साथ ठाकरे के सपनों के साकार करते वे एक ऐसा भारत बनाना है जिस भारत में खुसाली हो जो दुनिया को नित्रत्व देने वाला हो हमारी बेटी भी और प्यापारी भी इस्तरक्सित हो अनदाता किसान के चेरे पर खुसी हो और नौजवान के हाथ को कार्य हो ऐसा आत्म निर्फर और विक्सित भारत बनाना है और इसके लिए भारतीय जनता पारटी आपके सामने है और इसलिए मैं आप सबसे पील करूँगा इस सीट पर डॉक्टर सुबाज जी भाम्रे पहले भी सांसद आपने बनाए थे आज फिर उनको बना करके भेजना है और इसलिए मैं आपसे कहने के लिए आया हूँ मैं आज अयोध्या से अपना कारिक्रम मस्तिकित करके सीधे आपके पास आया हूँ आपसे बिनम्र अपील करने के लिए इस सेट पर डॉक्टर सुबाज स्री बाम्रे चनाव विजयी बन करके जाए और फिर आपको ले करके अयोध्या में रामला का दर्सन करने के लिए आए मैं उनसे भी कहूंगा यहां के जितने भी हमारे एमेलेज हैं इनसे भी कहूंगा इस सब एक साथ आए मुझे किवल एक बार सूशना दे देंगा है आज अयोध्या नहीं अयोध्या वन गई यह बेन और भाईयों ऐसे लगता है जैसे भग्वान राम के समय की अयोध्या फ जो गये थे वह अभीभूत होकर के आये हैं अंता करण से अपने पुर्वजों का धन्यबाद करके आये हैं कि जिस कारे के लिए उन्होंने संघर्ष किया था आज रामलला को देख करके आ रहे हैं और अयोध्या एक नई अयोध्या के रूप में है और उस नहीं अयोध्या के लिए मैं आपको आमंतित करने के लिए भी आया हूँ अयोध्या का दर्सन एक बार जरूर करिए आप आईए और जब आना हो तो मुझे एक बार सुचना जरूर दे दीजिए बाकि आपकी कोई समस्या नहीं होगी सारी सम जहां भी है पुरे महाराष्ट के अंदर उन सभी तेरा सीटों पर एंडे के प्रत्यासियों को भारी बहुमस्य विजई बना करके भेज़े बेन और वायों इस बार कच्छनार ग्यासिक होना चाहिए जीत तो पक्की है लेकिन जीत एध्यासिक भी होनी चाहिए